हेलो इंजीनियर्स, मैं इंजीनियर Akash Bohare एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं इस साइट विजिट के वीडियो में। बहुत दिनों का बारिश का मौसम चल रहा है, मैं आपके लिए साइट के वीडियोस नहीं ला पा रहा था, लेकिन आज मैं आया हूं साइट पर और आपको बताने वाला हूं कॉलम कॉलम पर लैप कहां दिया जाता है, कैसे दिया जाता है, उसकी Lap length क्या होती है, डाया अगर चेंज होता है तो हमको कौन सी Lap length लेनी है, टू लेग स्टीरअप क्या होता है, फोर लेग स्टीरअप क्या होता है कॉलम में, उसके बारे में हम आज सारी जानकारी लेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपको बहुत सारी टेक्निकल नॉलेज मिलने वाली है जो कि इंटरव्यू में आपको हेल्प करने वाली है। तो इंजीनियर सबसे पहले हम ये समझते हैं कि Lap length क्यों दी जाती है। अब हम बात करते हैं कि जब भी हमारी बिल्डिंग ऊपर बढ़ती है तो कभी भी हम पूरे फ्रेम को एक बार में नहीं पहुंचाते, क्लियर है, उसको हमको पार्ट वाइज ऊपर पहुंचाना होता है। तो Lap length क्या होती है समझिए, जो भी हमारा क्लियर डिस्टेंस, यानी कि अब देखिए यहाँ पर हमारी ग्राउंड बीम आई होगी, क्लियर है, या फिर उस केस में प्लिंथ बीम आएगी तो प्लिंथ बीम, ग्राउंड बीम या प्लिंथ बीम के टॉप से जो भी आपकी स्लैब बीम का बॉटम होगा, क्लियर, उसके बीच का जो डिस्टेंस है उसे हम कहते हैं क्लियर लेंथ, यानी कि क्लियर डिस्टेंस। इस क्लियर डिस्टेंस को फॉर एग्जांपल हम मान लेते हैं कि इस बिल्डिंग में बत्तीस सौ एम एम हमारा क्लियर डिस्टेंस है, तो बत्तीस सौ एम एम से हम डिवाइड करेंगे फोर, यानी कि L by three to L by four distance mention होता है ड्राइंग पर। अगर मेंशन नहीं है लैप डिस्टेंस कितना लेना है हमको, तो हम एल बाय फोर डिस्टेंस को कंसिडर करेंगे। तो बत्तीस सौ बाय चार यानी कि आठ सौ एम एम। तो इसका मतलब कि जो भी रेनफोर्समेंट बार्स नीचे से, जो मेन फुटिंग से जो कॉलम का फ्रेम से बार्स ऊपर आ रही थी, उसका जो डिस्टेंस है वो मिनिमम आठ सौ एम एम छूटना चाहिए इस जंक्शन से, जो भी बीम और कॉलम का जो जंक्शन है इस जंक्शन से आठ सौ एम एम ऊपर छूटना चाहिए लैप के लिए, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन है आपके साइट के चेकलिस्ट का, और ये आपको इंटरव्यू में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है। क्लियर। अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो बार है ये प्रॉपरली आठ सौ एम एम पर आकर छूटा हुआ है। क्लियर। अब जैसे कि मैं बात करूँ इस ये वाला जो कॉलम है इसमें total number eight numbers of हमारी मेन बार आ रही है। क्लियर, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, आठ नंबर ऑफ मेन बार आने के बाद आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि कभी भी मान लेते हैं हमारा आठ सौ एम एम डिस्टेंस है हमारा लैप जोन देने के लिए, तो कभी भी आठों की आठों बार एक जगह पर आकर नहीं छूटेंगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं चार बार इस पर्टिकुलर लेंथ तक आकर छूटी है और आप देख रहे होंगे चार बार एक अलग लेंथ तक आकर छूटी हुई है। क्लियर है। इसका मतलब कि लैप कभी भी एक जगह नहीं दिया जाता है, उसके बीच में मिनिमम आपको एक मीटर का डिस्टेंस रखना ही चाहिए लैप जब आप देते हैं कभी भी साइट पर। क्लियर है। अब जो कि IS code पे भी मेंशन है कि not more than fifty percent of the area of the cross section should come at single place, यानी कि पचास परसेंट जो क्रॉस सेक्शन का एरिया, यानी कि पचास परसेंट मतलब आठ बार्स हैं तो पचास परसेंट यानी कि चार एम एम बार से ज़्यादा एक जगह पर लैप नहीं होना चाहिए। क्लियर है। अब बात करते हैं कि Lap length क्या होती है। क्लियर। अब आप देख रहे हैं कि ये बार से यहाँ तक अगर छूटी, अब इसको हमको कंटिन्यू करना है, तो जो हमारी ऊपर वाली बार है जब इसमें हम ज्वाइन करेंगे तो इसके लिए हमको एक पर्टिकुलर डिस्टेंस देना होता है। देखिए जहाँ पर ये आकर कटी है वहाँ से लेकर इस पॉइंट तक के डिस्टेंस को हम कहते हैं Lap length. क्लियर है? जहाँ पर ये मेन बार आकर छूटी और ये ऊपर बार जहाँ से उससे कनेक्ट हो रही है उस पॉइंट से लेकर इस नीचे पॉइंट तक की डिस्टेंस को हम कहते हैं Lap length. क्लियर है? अब इस Lap length की वैल्यू कितनी होती है? इसकी वैल्यू होती है 50 D, 50 into diameter of bar. यहाँ हमारा 16 एम एम डाया का बार यूज हो रहा है तो आपको 50 इंटू सिक्सटीन करना है। क्लियर है? अब फॉर एग्जांपल यहाँ पर बहुत सारा कंफ्यूजन होता है, आप मुझसे पूछते भी हैं कि सर अगर यहाँ पर हम बात करें कि ये 16 एम एम डाया का बार है और ऊपर जाते ही ये 12 एम एम डाया का बार हो जा रहा है, तो यहाँ पर हमको Lap length में कौन सा डायमीटर कंसिडर करना है? अभी तो दोनों 16 था तो हम सिक्स फिफ्टी इंटू सिक्सटीन कर लिए। उस केस में हमको हमेशा ये चीज़ ध्यान देनी है, जो भी शॉर्टर डाया है जो कि ऊपर से नीचे आ रहा है, क्लियर, ये जो ऊपर से नीचे की ओर लैप हो रहा है, जो भी बार लैप होती है उसका डाया हम लेंगे। अगर ये 12 एम एम का है तो हमें 50 इंटू ट्वेल्व यानी कि 12 एम एम का यहाँ पर यूनिट डालना होगा, 50 इंटू ट्वेल्व। क्लियर है? तो जो भी वैल्यू आएगी यहाँ पर हमारा वो लैप डिस्टेंस कैलकुलेट किया जाएगा। क्लियर इंजीनियर? अब नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं कि जो लैप का जोन है, क्लियर, नीचे से हमने 800 छोड़ा, ठीक उसी तरह से जो हमारा स्लैब बीम का बॉटम होगा वहाँ से भी हमको 800 एम एम छोड़ना है। तो उसके बाद जो बीच में हमारा 1600, नीचे से 800 छोड़ा मैंने, ऊपर स्लैब बीम बॉटम से 800 छोड़ा, इन दोनों के बीच में जो 1600 का डिस्टेंस मेरे पास बच जाएगा उसी जगह पर मुझे लैप करना होता है। साइड पर आपको ये एकदम ध्यान देना है जो कि आपके चेकलिस्ट के अंदर आएगा। क्लियर? अब नेक्स्ट पार्ट के बारे में बात करते हैं, इसकी पोजीशनिंग और प्लेसिंग के बारे में। आपको दिखाना चाहूँगा और पास से कि आप यहाँ पर देखिए कि जब भी हमारा जो बार लैप होता है, क्लियर है, तो ये वाला बार हमारा लैप हो रहा है। अब इस बार को कंटिन्यू करना है, सेम जहां पर ये मेन बार आकर छूटा नीचे से, इसको कंटिन्यू करना है। तो क्या हुआ देखिए, इसके साइड से लैप हुआ। अब देखिए ये जो पार्ट है जो आपको बैंड दिख रहा है इसको कहते हैं हम जैकल मारना। क्लियर है? जॉगल भी बहुत सारे लोग बोलते हैं, जैकल भी बोलते हैं। इस ये क्यों दिया जाता है? क्योंकि हमें क्या करना है, इस मेन बार के ऊपर ही इस बार को ले जाना है, क्योंकि हमको इसकी पोजीशनिंग सेम रखनी है। तो इसी वजह से हम क्या करते हैं, इसको जैकल मारते हैं, जिसके हेल्प से ये प्रॉपरली, आप और क्लोजअप ऊपर से देखेंगे यहाँ पर, तो ये प्रॉपरली इसके पोजीशन से ऊपर जाता है प्रॉपरली। मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा कि प्रॉपरली देखिए इसके ऊपर ही हो रहा है इस जैकल को देने के वजह से। क्लियर इंजीनियर्स? सो इस पर हमको एक चीज़ और ध्यान देनी है कि जब भी हम इस लैप वाली बार को ऊपर लेकर जाते हैं तो हमेशा वो मेन बार के लेफ्ट साइड या राइट साइड पर ही हमको लगाना चाहिए। अब जो कि सेंटर वाली बार्स होगी, क्लियर है? तो ये क्यों देना चाहिए? क्योंकि आप यहाँ पर देखिए जो हमारी मेन बार नीचे से आ रही है उसका कवर तो फिक्स है, हमारे कॉलम के लिए 40 एम एम कवर हम यूज़ करते हैं, तो इसका कवर तो यहाँ पर फिक्स रहेगा। अब यहाँ पर अगर मैं इस जो लैप वाली बार है उसको बाहर की ओर लगा दूंगा तो ना ही ये स्टीरअप लग पाएगी और प्लस इस 16 एम एम का कवर भी इफेक्ट होगा। इसी वजह से हमको हमेशा जो लैप वाली बार है उसको हम साइडवेज देते हैं हमारे कॉलम के केस में। क्लियर है? अब जैसे देखिए यहाँ पर बारिश का मौसम चल रहा है। अब बारिश का मौसम है, यहाँ पर आपको क्लाउड्स के थंडरिंग भी सुनाई दे रही होगी। अब उस केस में देखिए बारिश के मौसम में क्या होता है, हमारे रेनफोर्समेंट बार में जंग लग जाती है। क्लियर? अब देखिए जैसे मैं इसको ऐसे हाथ को रब किया और आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए मेरे हाथ में इस तरह का रस्ट मट, रस्ट का कलर लग गया। क्लियर? अभी रस्ट का कलर जब तक लग रहा है तब तक ठीक है, अगर ये रस्ट यहाँ से झड़ने लग गया तो इसका मतलब ये समझ जाइएगा कि जो बार्स हैं वो प्रॉपरली यूज़ करने लायक नहीं है। अगर इससे रस्ट झड़ने लग जाए, जब तक कलर है तब तक यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो इनकी मैन्युफैक्चरिंग पार्ट भी होता है, जो कि मैं आगे वाले वीडियोज़ में लाने वाला हूँ, उस मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस में इसकी इतनी स्ट्रेंथ तो होती ही है कि कोरोजन रेजिस्टेंस हो। क्लियर इंजीनियर्स? अब इसके नेक्स्ट पार्ट में बात करते हैं दो, दैट इज स्टीरप्स की स्टीरअप किस तरह से लगते हैं। जैसे कि मैं आपको पास से दिखाना चाहूँगा, इस कॉलम के केस में जो हमारा स्टीरअप्स यूज हुआ है एक पर्टिकुलर लोकेशन पर, that is four leg stirrup. अब देखिए यहाँ पर जो हमारा पूरा कॉलम का फ्रेम है, क्लियर, इसका जो साइज है दैट इज 200 क्रॉस 400 हमारा साइज है। अब यहाँ पर देखिए एक पर्टिकुलर लोकेशन पर आपको दिख रहा होगा दो स्टीरअप यूज हो रहा है इस तरह से। क्लियर है? अभी क्यों यूज होता है, जब हमारे कॉलम पर हैवी लोडिंग आती है और यहाँ पर इफेक्ट ज़्यादा होता है तो हमको कॉलम को ना एकदम जकड़ के रखना पड़ता है प्रॉपरली। क्लियर है? तो इसको जकड़ के रखने के लिए हम एक ही जगह पर दो या उससे ज़्यादा का स्टीरअप्स का इस्तेमाल करते हैं। अब इसको मैं प्रॉपरली फोर लेग स्टीरअप क्यों कह रहा हूँ, अब हम देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो हमारा मेन एक स्टीरअप लगा हुआ है, इसका जो हुक एंगल है ये 135 डिग्री में बेंड हुआ है क्लियरली। तो यहाँ पर देखिए एक पूरे की पूरी स्टीरअप लगी हुई है। अब इसके देखिए दो लेग बन रहे हैं, यहाँ पर देखिए दो हुक्स हैं हमारे पास, तो इसके एक ये लेग एक ये लेग, तभी जाके क्लोज हुआ। तो ये दो लेग हो गए, तो ये एक स्टीरअप का मतलब होता है टू लेग स्टीरअप। क्लियर? अगर यहाँ पर केवल एक स्टीरअप लगी होती तो टेक्निकली हम इसे कहते हैं टू लेग स्टीरअप। लेकिन अब देखिए यहाँ पर ये जो बीच की चार मेन बार और हैं, इनको कवर करने के लिए यहाँ पर देखिए एक रिंग और लगाई गई है, इसका भी बैंड एंगल 135 डिग्री है। तो यहाँ पर इसी सेम पोजीशन पे एक रिंग और यूज हो रही है, तो इसका भी टू लेग, तो इसका टू प्लस टू ये हो गया हमारा फोर लेग स्टीरअप। ये इसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन हो गया कि एक जगह पर अगर दो बार लग रहे, दो रेनफोर्समेंट स्टीरअप्स लग रहे हैं यहाँ पर, तो ये हो गया हमारा फोर लेग स्टीरअप। अब आप मुझसे ये भी कहते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस कमेंट्स में मैंने देखा है कि आप मुझसे कहते हैं कि सर एक जगह पर या फिर कॉलम में जो हमारी रिंग्स लगती है उसे हम टाइज भी कहते हैं। बिल्कुल ये टाइज कहते हैं जो कॉलम में लगता है टेक्निकली, लेकिन ये जो टाइज और स्टीरअप्स है, स्टीरअप्स इसका मेन नाम है जो कि शेयर को रजिस्ट करने के काम आता है। तो इसका जब इंटीग्रेशन या डिसइंटीग्रेट हुआ हम कहेंगे तो कॉलम्स में जो लगते हैं उसे हम टाइज कहते हैं। बिल्कुल आप भी करेक्ट हैं और हम भी करेक्ट हैं अपने उस पार्ट पर, और जो बीम पर लगते हैं उसे हम स्टीरअप्स कहते हैं क्लियरली। ठीक है इंजीनियर्स, तो इस पार्ट पर जो हमने समझा कि लैप कहाँ देना है, कितना उसका डिस्टेंस होना चाहिए। अब अगर बात करें कि भाई इसका यूनिट वेट कैलकुलेट करना है तो आपको पता ही है, जो मैंने फॉर्मूला पहले ही बताया हुआ है, D square by one sixty two, dia में आप इसका डाया रख दीजिए, क्लियर है। उसके बाद अपॉन 162, अगर मैं बात करूँ आठ एम एम के डाया की बार की तो eight square upon one sixty two, तो 0.395 के जी पर मीटर अगर आप एक मीटर की बार की लेंथ को कटिंग करेंगे तो। क्लियर इंजीनियर।
तो बहुत वक्त बाद यार मुझे वीडियो बनाने का मौका मिला साइट आकर। लैब लैब के पार्ट का वीडियो मैंने बहुत कम बार या फिर शायद ही है कि बनाया होगा प्रॉपरली डिटेल में। इस रेनी सीज़न के वक्त मुझे वक्त ही मिला कि मैं आऊँ और आपके लिए वीडियो बनाऊँ, तो मैंने एक साइट मिली प्रॉपरली और मैंने उस साइट पर आकर आपको डिटेल्स बताई। इसको यहाँ पर ये कंसिडर मत करिएगा कि सर यहाँ पर ये रस्ट वाली स्टील लगी हुई है या फिर जो इसकी प्रॉपरली प्लेसिंग पोजिशनिंग है वो थोड़ी सी इधर उधर है। ये बहुत वक्त क्योंकि रेनी सीज़न में काम थोड़ा स्लो हो जाता है और बारिश के वजह से एटमॉस्फेरिक जो हम बात करें मॉइस्चर के वजह से यहाँ पर इफेक्ट पड़ता है रिइंफोर्समेंट बार पर, वो तो है ही। ये इसको भी हम धीरे साइड में ठीक भी ज़रूर करवाया जाएगा। होपफुली मैं रिक्वेस्ट करूँगा यहाँ पर जिसकी भी कंस्ट्रक्शन साइट है उनसे। तो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट था कि इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस क्या है। जब भी आप जाएंगे साइट पर चेकलिस्ट क्या फॉलो करना है, इसकी टेक्निकलिटी क्या है, इस सारी चीज़ों को आपको ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इंजीनियर्स। आप और किन पार्ट्स में मुझसे वीडियो चाहते हैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि कमेंट सेक्शन सिर्फ और सिर्फ आपका है। जिस भी पार्ट में आप वीडियो चाहें मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगा, चाहे साइट विजिट से रिलेटेड हो चाहे किसी भी अदर पार्ट से रिलेटेड हो। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए अगर आपको डिटेल्स यहाँ पर सीखने को मिली, बहुत सारी जानकारी मिली। शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि बहुत सारे लेटेस्ट वीडियोस आपके लिए हम लाते रहते हैं। क्लियर इंजीनियर्स? और भी अगर आप चाहते हैं कि बार कैसे बनती है तो इसका वीडियो भी मैं यहाँ आई बटन पे दे दूँ, बहुत ही शानदार वीडियो है, आपको पूरी डिटेल्स पता चल जाएगी कि ये बार मैन्युफैक्चर होकर कैसे साइट पर यानी कि आपके पास पहुंचने वाली है। सो इंजीनियर्स कमेंट ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो सेशन में इसी जोश और न्यू टॉपिक्स के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।